अलो दोस्तों फिर से एक पर स्वागत है पैशें टिर्स में आज हम बनाएंगे मार्बल केक जो बहुत ही एजी रेसिपी है और देखने में भी बहुत ही अट्राक्टिव है तो चलिए फटा फट बना लेते हैं मार्बल केक इसके लिए हम पहले लेंगे बटर इसके साम हम एड़ करेंगे चीनी पाउडर मैंने यहाँ पे एक कप चीनी पाउडर का यूज किया है इसमें एड़ कर देंगे हाफ कप ओईल दो अंडा और इन सब को बहुत अच्छे से हम मिक्स करेंगे दोस्तों याद रहे जितने अच्छे से हम मिक्स करेंगे केक उतना ही सॉफ्ट बनेगा इसमें थोड़ा टाइम लगता है लेकिन केक बहुत अच्छा बनेगा यह देखिए मैंने बहुत अच्छे से मिला लिया है अब हम मैदा, मैंने यह पर स्टेनर का यूज किया है, अगर स्टेनर यूज करेंगे, तो केक में कोई लंप नहीं आएगा, इसमें जाएगा एक चम्मच बेकिंग पाउडर, और आधा चम्मच बेकिंग सोडा, और थोड़ा सा नमक, इन सब को हम अच्छे से स्टेन कर लेंगे, ले और टेक्च्चर हमें थोड़ा सा मीडियम रखना है, जादा पता नहीं, जादा मोटा नहीं, तो इसके एकोडिंग हम दूद आट करेंगे, अभी मैं बाकी आधा मैदा इसमें आट किया है, और फिर से एक बार हम इसे मिलाएंगे, मिक्स करेंगे, और अपने जरुरत के हि इसका टेक्च्चर सही राएंगे, ये देखिये, ये मेरा सही हो गया है, लास्त में हम इसमें आट करेंगे, वैनिला इसंस, दो छम्माच वैनिला इसंस कायेंगे, अब जितना मैंने बाटर बनाया था, उसका वान फॉन फॉर बाटर L लेके, हम इसमें आधा कप, चॉकलेट पाउडर एड़ कर देंगे सेम तरीके से हम मिक्स करेंगे और इसमें धीरे-धीरे दूद एड़ करेंगे अपने जरूरत के हिसाब से ये देखिए दोनों बाटर मेरे रेडी है मैं एक बाट टेक्स्चर आपको दिखा देती हूँ इस तरह का टेक्स्चर हमें चाहिए अगर आपको लगे कि ये आपका थोड़ा जादा मोटा हो गया है तो आप इसमें अभी भी दूद आड़ करके इसके पतला कर सकते है तो चलिए अब पैन रेडी करते हैं मैं अच्छे से ऐल कर लिया है फिर इसमें हम एड कर देंगे बेकिंग पेपर बेकिंग पेपर के उपर भी हम ऑल ग्रीस कर देंगे फिर हम इस तरह से लेरिंग करेंगे एक बार वाइट बैटर एक बार चॉकलेट बैटर थोड़ा टाइम लगता है लेकिन जो देखने में केक का शेप होगा वो बहुत ही अच्छा होगा यह देखिए इस तरह से हम करते जाएंगे अगर यह सेंटर में ना हो तो भी कोई प्राब्लम नहीं है क्योंकि हमें मार्बल केक बनाना है तो हमें मार्बल की तरह बस लुक लाना है अब एक टूथपेक लेंगे टूथपेक लेने के बाद इस तरह से हम इसे डिजाइन करेंगे क्यों हुआ ना दोस्तों बहुती मज़ेदार बस ये केक का बैटर एकदम बिलकुल रेडी है अब एक बैन लेके हम पाच मिनिट मीडिया फ्लेम में इसे प्री हीट करेंगे पाच मिनिट बाद कवर हटा के जो बैटर हमने रेडी किया था वो प्लेस कर देंगे और कवर बंद करके हम इसे 30 तो 35 मिनिट लोव फ्लेम में पकने देंगे 35 मिनिट हो गया है अब चेक कर लेते हैं कि हुआ है कि नहीं एक टूथपेक लेके इसके सेंटर में आप इस तरह से देखिए अगर टूथपेक क्लीन निकला है तो मतलब केक हमारा रेडी है तो चलिए प्लेट पे जर्व कर लेते हैं यह देखिए कितना अच्छा लेरिंग आया है दोस्तों आशा करती हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा है अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब परना मत बुलिए